जय हिंद दोस्तों, welcome back to my new video. दोस्तों, अगर आपको भी समस्या है वॉइसेस और transformation से रिलेटेड mcqs को प्रैक्टिस करने में, आंसर फाइंड आउट करने में, तो आज की ये वीडियो वॉइसेस ऑफ transformation से रिलेटेड बेस्ड mcqs पर है। यानी कि mcqs को कवर करते करते हम रूल्स को भी सरल और आपकी ही भाषा में कवर करेंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो हेलो दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel teachingh by gaurav sir। पहला क्वेश्चन आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, pick out the correct passive voice of the following sentence. ये हमारा सेंटेंस है, ही नोज मी, ये active में है। आपको बताना है जब हम passive में बनाएंगे तो इन चार ऑप्शंस में से कौन सा एक ऑप्शन सही हो जाएगा। A option I am known by him, क्या ये सही होगा? B option he is known by him, क्या ये सही होगा? C option I am known to him, क्या ये सही होगा? या D option he known to him, क्या ये सही होगा? यहां पर दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा, पहले मैं आंसर बताऊंगा आपको, फिर उसके बाद आपको एक्सप्लेनेशन दूंगा कि आखिर वही उत्तर क्यों सही होगा, और उसके साथ साथ हम रूल को भी कवर करेंगे। तो यहां पर आप देख सकते हैं जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी। यहां पर मैं थोड़ा इरेज कर देता हूं। Option C I am known to him, ये आंसर बिल्कुल सही होगा। आप क्यों होगा, चलिए दोस्तों रूल सीख लेते हैं। तो दोस्तों कुछ फिक्स्ड प्रपोजिशनल वर्ब होती हैं, जब ये वर्ब आप देख सकते हैं known, surprised, amazed, astonished, vexed, annoyed, annoyed है ना, ये जितनी भी आपको वर्ब दिखाई दे रही हैं ये अगर passive voice में आती हैं तो passive voice में जब ये आएंगी तो अपने साथ जो इनके साथ प्रपोजिशन है यही प्रपोजिशन इनके साथ लगाया जाएगा। नॉन अपने साथ हमेशा टू लेगा, सरप्राइज्ड के साथ हमेशा एट आएगा, अमेज्ड के साथ एट आएगा, एस्टोनिश्ड के साथ भी एट आएगा, वेक्स्ड के साथ भी एट आएगा, अनॉयड के साथ विद भी आएगा, एट भी आएगा। विद कब आएगा? जब हमारा किसी व्यक्ति की बात हो रही हो, किसी लिविंग थिंग की बात हो रही है, इसका मतलब होता है चिढ़ जाना। और एट कब आएगा? जब किसी नॉन लिविंग थिंग या किसी वस्तु की बात हो रही हो। तो इन वर्ब्स को आपको ध्यान में रखना, नोट डाउन करके रखना, क्योंकि यहीं से एग्जामिनर आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, यहीं से उठाता है। तो चलिए आते हैं अपने क्वेश्चन पर। तो यहां पर आप देख सकते हैं ही नोज मी सिंगुलर हमारा सब्जेक्ट है, उसके अकॉर्डिंग एस और ईएस लगा हुआ है जो हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस को दिखाता है। तो यहां पर आप देख सकते हैं मी हमारा ऑब्जेक्ट है, मी का हमारा यहां पर आई हो जाएगा, प्रेजेंट का टेंस है तो एम आएगा क्योंकि आई के अकॉर्डिंग एम लगाया जाता है, बी थ्री हमारा आता ही आता है, और नॉन के साथ हमेशा passive voice में टू आएगा। उसके बाद ये जो ही है इसका ऑब्जेक्ट हिम बना दिया जाएगा। तो इस हिसाब से हम बोल सकते हैं option C will be corrected. कोई यहां पर कंसर्न या प्रॉब्लम है नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है change the following sentence into passive voice. यहां पर आप एक सेंटेंस देख सकते हैं, उसको passive voice में चेंज करना है। The officer refused him leave. चार ऑप्शंस आपके सामने है। A option he was refused leave by the officer, क्या ये ऑप्शन सही होगा? B option the officer refused leave by him, क्या ये सही होगा? C option he was refused by the officer, क्या ये ऑप्शन सही होगा? या D option the leave was refused by him, क्या ये ऑप्शन सही होगा? चलिए देख लेते हैं करेक्ट ऑप्शन क्या होगा। तो यहां पर आप देख सकते हैं जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा option A, he was refused leave by the officer. Rules देख लेते हैं।
तो दोस्तों पास्ट इंडेफिनिट टेंस अगर active voice में हो और उसका passive voice बनाया जा रहा है, पहले पास्ट इंडेफिनिट का रूल देख लेते हैं। सब्जेक्ट आता है, उसके बाद वर्ब की सेकंड फॉर्म, then object आता है। ऑब्जेक्ट हमारा इधर आ जाएगा, सब्जेक्ट हमारा उधर पहुंच जाएगा। पास्ट का टेंस है तो वॉज या वर सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग लगाएंगे, यानी कि जो ऑब्जेक्ट बनाए इसके अकॉर्डिंग वॉज या वर आएगा। वॉज हमारा जब ये जो ऑब्जेक्ट है सिंगुलर है तो वॉज लगा देंगे, प्लूरल है तो वर लगा देंगे। बी थ्री हमारा यानी कि वर्ब की थर्ड फॉर्म आती ही आती है, then उसके बाद बाई लगा देंगे, then हमारा सब्जेक्ट आ जाएगा। तो यहां पर आते हैं अपने क्वेश्चन पर। तो यहां पर आप देख सकते हैं the officer हमारा सब्जेक्ट है, रिफ्यूज्ड हमारी वर्ब है, हिम हमारा ऑब्जेक्ट है, ये हमारा लीव एडिशनल वर्ड है, ये बाद में पुट कर दिए जाएंगे। तो यहां पर आप देख सकते हैं हिम जो एक ऑब्जेक्ट है तो यहां पर सब्जेक्ट बन जाएगा। पास्ट का सेंटेंस है तो वॉज या वर आएगा, ही हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट है, इसके अकॉर्डिंग वॉज लगा दिया गया है। रिफ्यूज्ड हमारी बी थ्री फॉर्म आ गई, then additional word, उसके बाद बाय लगा दिया, फिर जो हमारा the officer subject है ये हमारा ऑब्जेक्ट बन जाएगा। इस हिसाब से हम बोल सकते हैं option A will be corrected. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, someone has made a hole in the fence. ये एक सेंटेंस दे रखा है active voice में, आपको चेंज करना है passive voice में। चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। A option a hole had been made in the fence by someone, क्या ये ऑप्शन सही होगा? B option a hole has been made in the fence, क्या ये ऑप्शन सही होगा? C option the fence had been hold, क्या ये ऑप्शन सही होगा? या D option someone hold the fence, क्या ये ऑप्शन सही होगा? चलिए देख लेते हैं करेक्ट ऑप्शन क्या होगा। तो यहां पर आप देख सकते हैं जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा option B, a hole has been made in the fence. Rule देख लेते हैं तो दोस्तों प्रेजेंट परफेक्ट टेंस अगर हमारा active voice में है और उसको पैसिव बनाना है, पहले हम रूल समझ लेते हैं। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का रूल क्या होता है, पहले सब्जेक्ट आता है, फिर हैज या हैव लगा देते हैं। अगर सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है तो हैज लगा देंगे, और अगर प्लूरल है तो यानी कि दो, दो से ज्यादा है तो हमारा हैव आ जाएगा। वर्ब की थर्ड फॉर्म, then हमारा ऑब्जेक्ट आता है, तो इस ऑब्जेक्ट को हम यहां पर ले आएंगे और इस सब्जेक्ट को हम यहां पर ले आएंगे। पहला रूल तो यही है। उसके बाद ट्रिपल एच का फॉर्मूला होता है दोस्तों, हैज, have और हैड, इनके साथ अगर सेंटेंस में कुछ दिख जाए तो पैसिव में ये has been, have been, had been हो जाते हैं। तो हैज का हैज बीन हमने यहां पर कर दिया, हैव होगा तो have been हो जाएगा। Then B three यानी कि वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाएंगे, उसके बाद हम बाय लगाएंगे, then हमारा सब्जेक्ट आ जाएगा। चलिए आते हैं अपने क्वेश्चन पर। तो यहां पर आप देख सकते हैं someone has made, has made हमारी क्या है, एक वर्ब है, अ होल यहां पर ऑब्जेक्ट है, इन the fence यहां पर एडिशनल वर्ड्स है। तो यहां पर मैं थोड़ा इसको इरेज कर देता हूं, फिर आपको बताता हूं। तो यहां पर आप देख सकते हैं अ होल यहां पर सब्जेक्ट बन जाएगा, हैज बीन आएगा क्योंकि हमारा सेंटेंस प्रेजेंट परफेक्ट में है, यहां पर हैज आ रहा है तो यहां पर भी हैज आएगा। उसके साथ बीन लगाएंगे क्योंकि पैसिव में हम हैज बीन या have been कर देते हैं सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि यहां पर सिंगुलर सब्जेक्ट है तो इसलिए हैज बीन आया है। Then verb की थर्ड फॉर्म यानी कि मेड लगाया, फिर हमारा एडिशनल वर्ड, और यहां पर बाई समवन लगाकर हम लिख भी सकते हैं या इसको रिमूव भी कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहां पर कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि बाई समवन यहां पर ये लगा हुआ है तो इसके अकॉर्डिंग ये सही हो जाएगा, लेकिन यहां पर प्रेजेंट परफेक्ट टेंस होना चाहिए, तो इस हिसाब से ये भी कट जाएगा, ये भी कट जाएगा, ये भी कट जाएगा, जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है change the following sentence by removing to, choose your correct answer from the option that follow. ये एक सेंटेंस दे रखा है, सेंटेंस क्या है, the news is too good to be true. एक सेंटेंस है, आपको ये जो टू दे रखा है इसको रिमूव करना है। चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, आपको बताना है इन चार ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो यहाँ पर A option the news is so good that it can not be true, क्या ये ऑप्शन सही होगा? B option the news is very good to be true, क्या ये ऑप्शन सही होगा? C option the news is not so good to be true, क्या ये ऑप्शन सही होगा? D option the news is so good that it has to be true, क्या ये ऑप्शन सही होगा? तो यहाँ पर जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा option A, the news is so good that it can not be true. चलिए रूल समझ लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रूल है दोस्तों। इस रूल को अपनी नोटबुक में नोट डाउन करके रखिएगा क्योंकि यहां से बेस्ड क्वेश्चन बार बार एग्जामिनर पूछता है। मैंने बताने का फर्ज था, बता दिया। तो यहां पर अगर हमारा टू प्लस टू के बीच में कोई एडजेक्टिव दे रखा है और एग्जामिनर कह रहा है कि भैया टू को रिमूव करो, तो आप so that plus subject then can not लगाकर रिमूव कर सकते हैं। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, जैसे the teacher is too old to work hard, तो यहां पर आप देख सकते हैं टू और प्लस टू के पहले एडजेक्टिव आया है ओल्ड, यहां पर ये पेयर बन गया टू प्लस टू का, उसके बाद वर्क हार्ड आया है। कैसे चेंज करेंगे, the teacher की जगह the teacher लगा देंगे, प्रेजेंट का हमारा सेंटेंस है इज, तो प्रेजेंट की ही वर्ब लगा देंगे। अब ये टू प्लस टू को हटाकर हम क्या कर देंगे, सो that का एक पेयर कर देंगे और जो ओल्ड है वो एज it is बीच में रखा रहेगा। उसके बाद इस टीचर के अकॉर्डिंग ही लगाएंगे, क्योंकि दोस्तों एक बात याद रखना, जब हमारा जेंडर डिसाइड नहीं होता है, सब्जेक्ट का जेंडर यानी कि मेल है या फीमेल हमें पता नहीं होता है, तो हम ही सी it में से ही को प्रायोरिटी देते हैं। कई बार यहां से क्वेश्चन आया तो मैंने आपको बता दिया। तो टीचर के अकॉर्डिंग यहां पर ही लगा दिया। प्रेजेंट का सेंटेंस है तो हमने can not लगा दिया, क्योंकि अगर यहां पर वॉज होता या वर होता तो यहां पर could not हो जाता, बस इतना सा यहां पर फर्क आ जाता। Then हमारा work hard as it is वहीं लिख जाता है। तो इस तरीके से हम टू को रिमूव करते हैं so that plus can not का पेयर बनाकर। तो यहां पर आप देख सकते हैं the news is to, यहां पर टू प्लस टू को हटाकर हमने सो that लगा दिया। यहां पर ये सो that का पेयर आपको लगा देना है। अब न्यूज यहां पर लिविंग थिंग तो है नहीं, तो यहां पर इसके अकॉर्डिंग हमने इट लगा दिया। प्रेजेंट का सेंटेंस है तो इसलिए can not be true लगा दिया। अगर यहां पर वॉज होता तो यहां पर हम could not be true कर देते। तो इस हिसाब से हमारा जो ऑप्शन ए है will be corrected. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है change the following sentence into passive voice. एक सेंटेंस दे रखा है, इसको आपको passive voice में चेंज करना है। सेंटेंस हमारा who can save our country, जहां पर चार ऑप्शन दे रखे हैं, इन चार ऑप्शन में से कोई सा एक ऐसा ऑप्शन है जो बिल्कुल सही होगा। A option whom can be saved our country, B option by whom can our country be saved, C option who can our country save, या D option by whom our country can be saved. चलिए आंसर हम रिवील कर देते हैं, पहले मैं इसको थोड़ा रिमूव कर देता हूं और आंसर जो हमारा होगा वो हो जाएगा answer B, By whom can our country be saved. तो यहाँ पर दोस्तों रूल समझ लेते हैं। रूल क्या है तो दोस्तों याद रखना, अगर हमारा सेंटेंस हु से शुरू हो रहा है, उसके बाद मॉडल कोई भी वर्ब आ रही है, modal verb like can, could, may, might, will, shall, then हमारा मेन वर्ब, देन ऑब्जेक्ट। अगर इस स्ट्रक्चर में कोई भी सेंटेंस इंटरगेटिव सेंटेंस बन रहा है तो passive voice में ये वाला स्ट्रक्चर हम फॉलो करेंगे, यानी कि हु को हटाकर बाई हुम या फिर हुम भी लिख सकते हैं, लास्ट में हम बाई भी लगा सकते हैं। तो चाहे ये वाला फॉलो करो चाहे बाई हुम एक साथ लो, आपकी चॉइस है। देन हम मॉडल जो भी है can, could, may, might, will, shall वो लगाएँगे, देन सब्जेक्ट, उसके बाद बी लगाएँगे, देन हमारा बी थ्री यानी कि वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करेंगे। एग्जाम्पल समझते हैं, जैसे who can treat this serious patient, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हु को हमने बाई हुम में कन्वर्ट कर दिया, कैन एज इट इज यहाँ पर राइट कर दिया, दिस सीरियस पेशेंट को हमने यहाँ पर लिख दिया, यानी कि एज ए सब्जेक्ट हम यूज कर रहे हैं, देन हमारा बी आ जाएगा और उसके बाद जो ट्रीट है, जो फर्स्ट फॉर्म है वो थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी। तो अब आते हैं अपने क्वेश्चन पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हु को हमने बाई हुम में कन्वर्ट कर दिया, कैन एज इट इज यहाँ पर लिख दिया, आर कंट्री यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको हमने सब्जेक्ट बनाकर लिख दिया, देन हमारा बी आ जाएगा और सेव जो फर्स्ट फॉर्म है वो हमारी वर्ब की थर्ड फॉर्म हो जाएगी। इस हिसाब से हम बोल सकते हैं option B will be corrected. कोई भी कंसर्न या कोई भी प्रॉब्लम है तो नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है does anyone like paying taxes. Assertive sentence में हमें इसको कन्वर्ट करना है, यानी कि ये जो इंटरगेटिव सेंटेंस है इसको हमें असर्टिव बनाना है। चार ऑप्शन आपके सामने है। A option all like paying taxes, क्या ये ऑप्शन सही होगा? नोबडी लाइक्स पेइंग टैक्सेस, क्या ये ऑप्शन सही होगा? C option anyone can pay taxes, क्या ये ऑप्शन सही होगा? या D option everyone does not like paying taxes, क्या ये ऑप्शन सही होगा? चलिए आंसर देख लेते हैं, उसके बाद में हम रूल समझते हैं। तो जो करेक्ट उत्तर हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, वो हो जाएगा option B, nobody like paying taxes. चलिए रूल समझ लेते हैं, रूल क्या है। तो दोस्तों याद रखना, अगर कोई भी इंटरगेटिव से असर्टिव सेंटेंस में कन्वर्ट करने के लिए एग्जामिनर आपसे बोल रहा है, जैसे प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का कोई भी इंटरगेटिव सेंटेंस एग्जामिनर ने दे दिया है, तो पहला जो रूल है वो है पॉजिटिव अगर सेंटेंस है तो उसको आप नेगेटिव बना देना, और अगर नेगेटिव सेंटेंस है तो आप उसको पॉजिटिव बना देना। पहला रूल ये है। कहने का मेरा मतलब है सेंटेंस में अगर नॉट नहीं है, यानी कि अगर कोई इंटरगेटिव सेंटेंस पॉजिटिव है, नॉट नहीं आया है और आपको असर्टिव बनाना है तो नेगेटिव कर देना। तो ये हमारा रूल है। जैसे डज डू, यहाँ पर हमारा इंटरगेटिव सेंटेंस हेल्पिंग वर्ब से शुरू हो रहे हैं, देन सब्जेक्ट आएगा, देन मेन वर्ब, देन हमारा ऑब्जेक्ट। इस तरीके से हमारा इंटरगेटिव सेंटेंस बनता है। और उसको अगर असर्टिव सेंटेंस में चेंज करना है देन हमारा सब्जेक्ट पहले आ जाएगा, उसके बाद यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब आ जाएगी, फिर नेगेटिव यानी कि नॉट लगाया जाएगा, क्योंकि ऊपर वाला जो सेंटेंस है वो पॉजिटिव है, नीचे वाला ऑटोमेटिकली नेगेटिव हो जाएगा। अगर ऊपर वाला नेगेटिव है सेंटेंस तो नीचे जो हम बना रहे हैं वो पॉजिटिव हो जाएगा। तो नॉट ऊपर वाले में नहीं था इसलिए हमने यहाँ पर नॉट लगा दिया। Main verb as it is यहाँ पर उतार देंगे, ऑब्जेक्ट एज इट इज यहाँ पर उतार देंगे। एग्जाम्पल से समझते हैं, डू यू लव मी, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हेल्पिंग वर्ब डू आई है, क्योंकि यू हमारा सब्जेक्ट है प्लूरल, इसके अकॉर्डिंग डू आया है, अगर सब्जेक्ट सिंगुलर होता तो डज आ जाता। उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म then मी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं you do not, क्योंकि पॉजिटिव सेंटेंस था, नेगेटिव कर दिया, लव मी। इस तरीके से हम यहाँ पर कन्वर्ट कर देते हैं। अब आते हैं अपने क्वेश्चन पर। तो यहाँ पर does anyone like paying tax, ये बताइए सेंटेंस हमारा पॉजिटिव है या नेगेटिव। तो यहाँ पर आपको पता है ये सेंटेंस पॉजिटिव है, तो यहाँ पर हम नेगेटिव यानी कि जो नोबडी है ये एक नेगेटिव सब्जेक्ट है, तो यहाँ पर नोबडी का यूज कर देंगे। लाइक्स पेइंग टैक्सेस, तो nobody as a singular subject use हुआ, इसलिए एस और ईएस का यूज कर देंगे। तो लाइक की जगह लाइक्स हो जाएगा, पेइंग टैक्सेस। तो इस हिसाब से हम बोल सकते हैं option B will be corrected. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है the president appointed him governor. Passive voice में इस सेंटेंस को कन्वर्ट करना है। ए ऑप्शन है the governor was appointed by the president, क्या ये ऑप्शन सही होगा? B option he was appointed by the president, क्या ये ऑप्शन सही होगा? C option he was appointed governor by the president, क्या ये ऑप्शन सही होगा? या D option none of the above, यानी कि इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देख लेते हैं, पहले मैं इसको थोड़ा रिमूव कर देता हूं। आंसर हमारा जो होगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि इसका जो करेक्ट passive voice बनेगा वो बनेगा he was appointed governor by the president. Rule समझ लेते हैं, रूल क्या है। तो दोस्तों पास्ट इंडेफिनिट का अगर कोई active सेंटेंस एग्जामिनर ने दे रखा है, पास्ट इंडेफिनिट का रूल आपको ऑलरेडी मैं बता चुका हूं। सब्जेक्ट आता है, वर्ब की सेकंड फॉर्म, then object आता है, और अगर पैसिव में कन्वर्ट करना है पहले हम ऑब्जेक्ट लिखेंगे, ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग अगर ऑब्जेक्ट सिंगुलर है तो वॉज लगा देना, प्लूरल है तो वर लगा देना, then B three, then by, then हमारा सब्जेक्ट आ जाएगा। यही हमारा रूल है। चलिए आते हैं अपने क्वेश्चन पर। The president हमारा यहाँ पर सब्जेक्ट है, अपॉइंटेड यहाँ पर वर्ब है, हिम हमारा ऑब्जेक्ट है, गवर्नर हमारा एडिशनल वर्ड है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हिम यहाँ पर वर्ब के बाद आया है तो ऑब्जेक्ट की फॉर्म में आएगा, अगर सब्जेक्ट से पहले आएगा तो सब्जेक्टिव फॉर्म में आएगा। तो हिम ऑब्जेक्ट है, यहाँ पर जब सब्जेक्ट बनेगा तो ही हो जाएगा। पास्ट का सेंटेंस है तो वॉज या वर का यूज होगा, ही हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट है तो वॉज आया है, प्लूरल सब्जेक्ट होता तो वर आ जाता। उसके बाद बी थ्री अपॉइंटेड हो गया, गवर्नर यहाँ पर एडिशनल वर्ड, उसके बाद बाई लगाकर the president यानी कि जो सब्जेक्ट है वो यहाँ पर लिख देंगे। तो इस हिसाब से हम बोल सकते हैं option C will be corrected. कोई भी कंसर्न या प्रॉब्लम है तो नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और दोस्तों अगर पहली बार मेरी वीडियो को देख रहे हैं या पहली बार मेरे चैनल से जुड़े हैं तो इसी तरीके ग्रामर के ट्यूटोरियल सरल और आसान भाषा में अगर आप सीखना देखना चाहते हैं तो मुझे सब्सक्राइब करके मेरे से जुड़ सकते हैं। और अगर इन सभी वीडियोज का लिंक आप नोटिफिकेशन के माध्यम से पाना चाहते हैं तो बेल आइकन को ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर दीजिएगा। मेरे द्वारा जितनी भी वीडियोज बनाई जा रही है वो सभी नोटिफिकेशन के थ्रू आपको मिलती रहेंगी और इसी तरीके से ग्रामर के नए नए रूल्स को हम सीखते रहेंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है which of the following sentences is in the active voice. आपको बताना है इन चार ऑप्शंस में से कौन सा एक ऐसा ऑप्शन है जो active voice में है। A option balls have been seen in the streets, क्या ये ऑप्शन होगा? B option the injured player was being carried off the field, क्या ये ऑप्शन सही होगा? C option the old newspapers were thrown away, क्या ये ऑप्शन सही होगा? या D option I remember my father taking me to the zoo, क्या ये ऑप्शन सही होगा? चलिए देख लेते हैं करेक्ट ऑप्शन क्या होगा।
जो हमारा सेंटेंस active voice में है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं option D will be corrected, I remember my father taking me to the zoo, ये हमारा सेंटेंस जो active voice में होगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा रूल ये है कि अगर सेंटेंस में इज एम आर दे रखा हो, वॉज वर दे रखा हो, will be shall be दे रखा हो और उसके बाद अगर कोई वर्ब की थर्ड फॉर्म आ रही है या कोई मॉडल या ट्रिपल एच का जो फॉर्मूला है has been have been had been दे रखा हो और उसके बाद कोई भी वर्ब की थर्ड फॉर्म आ रही है तो याद रखना सेंटेंस हमारा passive voice में जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं has been plus V three, ये तो हमारा passive voice में ये कट जाएगा। Injured player was being carried, was were के बाद बी थ्री तो ये भी कट जाएगा, पैसिव में जा रहा है। The newspapers वर यानी कि बर के बाद थ्रोन हमारी बी थ्री फॉर्म है तो इस हिसाब से ये भी कट जाएगा। Active में सेंटेंस बताना है तो हम बोल सकते हैं option D will be corrected. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है select the correct active form of the sentence. Sentence हमारा है a letter was written by Rita, ये एक पैसिव में सेंटेंस दे रखा है, आपको active में कन्वर्ट करना है from the given option. A option हमारा है Rita was writing a letter, क्या इसका ये हमारा active voice सही होगा? B option Rita had written a letter, क्या ये सही होगा? C option Rita has written a letter, क्या ये ऑप्शन सही होगा? या D option Rita wrote a letter, क्या ये ऑप्शन सही होगा? चलिए देख लेते हैं करेक्ट ऑप्शन क्या होगा। जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा option D Rita wrote a letter, क्योंकि यहाँ पर ये हमारा बिल्कुल सही active फॉर्म में लिखा गया है सेंटेंस, ऊपर वाले बिल्कुल इनकरेक्ट है। चलिए रूल समझ लेते हैं। रूल क्या है? रूल ये है कि अगर कोई भी सेंटेंस पास्ट इंडेफिनिट टेंस में हो, पैसिव में दे रखा हो तो उसको हम इसमें कन्वर्ट कर देंगे, active में दे रखा हो तो इस तरीके से कन्वर्ट कर देंगे। पास्ट इंडेफिनिट का रूल क्या होता है? सब्जेक्ट वर्ब की सेकंड फॉर्म then object आता है, और अगर पैसिव में कन्वर्ट करना हो तो पहले हम ऑब्जेक्ट रखेंगे, ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग वॉज या वर्ब हेल्पिंग वर्ब लगाएँगे, then V three then by, then हमारा सब्जेक्ट आ जाएगा। अब इस वाले फॉर्मेट में हमारा क्वेश्चन दे रखा है और इस वाले फॉर्मेट में हमें बनाना है, तो पहले हम ये जो सब्जेक्ट है वो यहाँ पर पुट कर देंगे, then verb की सेकंड फॉर्म, then हमारा ऑब्जेक्ट आ जाएगा। वही फॉर्मेट हमने यहाँ पर यूज किया है। रीता हमारा क्या है? ऑब्जेक्ट है, हमने सब्जेक्ट बना दिया, then right की सेकंड फॉर्म रोट कर दी, उसके बाद अ लेटर जो हमारा सब्जेक्ट था वो हमने ऑब्जेक्ट बना दिया। इस हिसाब से हम बोल सकते हैं option D will be corrected. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, change the voice of the following sentence, a new dress is being worn by Ruby. यहाँ पर एक सेंटेंस दे रखा है, आपको active voice में कन्वर्ट करना है। A option a new dress is worn by Ruby, क्या ये ऑप्शन सही होगा? B option Ruby bears a new dress, क्या ये ऑप्शन सही होगा? C option Ruby is bearing a new dress, क्या ये ऑप्शन सही होगा? या D option Ruby will bear a new dress, क्या ये ऑप्शन सही होगा? चलिए देख लेते हैं करेक्ट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पर जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा option C, Ruby is wearing a new dress. चलिए रूल समझ लेते हैं। तो दोस्तों प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का अगर सेंटेंस active में है या passive में है किस तरीके से चेंज करेंगे। यहाँ पर प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का टेंस का जो स्ट्रक्चर होता है वो होता है subject then is am are, subject के अकॉर्डिंग वर्ब आएंगी, देन वर्ब की बेस फॉर्म में आईएनजी, देन ऑब्जेक्ट। इसको अगर हमें passive में कन्वर्ट करना है तो ये जो ऑब्जेक्ट है इसको इधर ले आएंगे, यानी कि पहले ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग इज एम या फिर आर लगाएंगे, देन बीइंग लगा देंगे। ये जो आईएनजी वर्ब की आईएनजी थी ये बी में यानी कि जो बी फॉर्म होती है उसमें लग जाएगी और बचा हमारा बी वन तो वो बी थ्री में कन्वर्ट हो जाता है, देन हमारा बाई या देन हमारा सब्जेक्ट हो जाता है, वही हमने यहाँ पर किया है। अ न्यू ड्रेस हमारा क्या है, ये सब्जेक्ट है, इज बीइंग यहाँ पर वर्ब है, बॉर्न बाय रूबी, रूबी यहाँ पर हमारा ऑब्जेक्ट तो हमने सब्जेक्ट बना दिया, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग इज एम आर लगाएंगे तो इज यहाँ पर रूबी के अकॉर्डिंग लगा दिया। उसके बाद प्रेजेंट कंटिन्यूअस का जो रूल बोलता है वर्ब की बेस फॉर्म में आईएनजी लगा दी, देन अ न्यू ड्रेस जो सब्जेक्ट था वो ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट हो गया। तो इस हिसाब से हम बोल सकते हैं option C will be corrected. तो इस तरीके से दोस्तों हमने इस वीडियो में 10 mcqs को कवर करते करते 10 इंपॉर्टेंट रूल्स को भी कवर किया। दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, दोस्तों से शेयर कीजिए और दोस्तों इसी तरीके अगर ग्रामर के ट्यूटोरियल सरल और आसान भाषा में सीखना चाहते हो तो मेरे से आप जुड़ सकते हैं। जुड़ने के लिए ऑलरेडी मैं बता चुका हूं, सब्सक्राइब बटन पर आपको टैप करना पड़ेगा। एक अगली वीडियो में फिर दोबारा मिलते हैं एक नई कॉन्सेप्ट नई कंटेंट के साथ। जब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।